सब्सक्राइब करें Jeet rangoli यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन को हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Jeet rangoli में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। चलिए Tulsi vivah स्पेशल बहुत ही सुंदर सा rangoli बनाना सीखेंगे। तो मैंने यहाँ पर 25 सेंटीमीटर त्रिज्या लेके एक सर्कल बनाया, सेंटर वाला। आ, उसके साइड वाला जो सर्कल के बीच में जो गैप है वो 4 सेंटीमीटर है और बाहर के सर्कल के जो गैप है वो है 12 सेंटीमीटर। तो ऐसा तीन सर्कल बनाना है। जो सेंटर सर्कल है, सेंटर सर्कल में बीच में एक लाइनिंग बनाना है और दोनों लाइन के साइड में थोड़ा थोड़ा जगह छोड़ के एक बांसुरी बनाना है। फिर बीच में से और एक रेशा दीजिए और जो बीच वाला रेशा है उसके ऊपर में आईब्रो बनाना है। सेंटर के लाइन के नीचे में आइज़ बनाना है, क्लोज आइज़ बनाना है, उसके नीचे नाक बनाना है और नाक के नीचे लिप बनाना है और एक हाफ फेस का आउटलाइन बनाना है। सिंपल सा ड्राइंग है। चलो मैं आगे जाके इसका मेज़रमेंट भी दूंगा कि नाक कितना मेज़रमेंट है। चलो ये बात देखते हैं, सेंटर लाइन से जो लास्ट वाला है फेस का वो है 18.5 सेंटीमीटर। सेंटर से ऊपर का जो फेटा तक है वो 13 सेंटीमीटर। सेंटर लाइन से जो फेस का आउटर है वो है 16 सेंटीमीटर। ओके, अभी जो नाक है, ओके, ये जो सेंटर से जो नाक है, नाक है 10 सेंटीमीटर। इतना, इतना मेजरमेंट भी लोगे तो आप वो एग्जैक्टली वैसा बन पाओ, बना पाओगे। तो फिर अपने हिसाब से ड्राइंग बना लीजिए, सिंपल सा ड्राइंग है। तो एक साइड में कृष्णा जी है फ्लूट के साइड में, बांसुरी के साइड में, और एक साइड में तुलसी वृंदावन है। तो सेंटर से थोड़ा नीचे में तुलसी, तुलसी वृंदावन बनाइए और सेंटर के हल्का सा ऊपर तक वो लोटस बनाइए और लोटस के ऊपर में वो तुलसी के पौधे है रहेगा। तो ये जो 15 सेंटीमीटर है जो तुलसी वृंदावन के हाइट है। ओके, यदि बांसुरी का मैं कलर भरने के लिए दो स्केल रखी है दोनों साइड में और बीच में मैंने यहाँ पर ऑरेंज कलर फिल किया, साइड में थोड़ा सा ब्राउन कलर और एक साइड में येलो कलर और उसके बीच में ब्लैक कलर के डॉट। ठीक है, फेस में कलर फिल करने के पहले जो बांसुरी बनाए थे उसके ऊपर स्केल रखिए और जो फेस में आईब्रो है, आईब्रो में ब्लैक कलर फिल करना है। जो क्लोज आइज उसमें भी ब्लैक से आउटलाइन करना है, नोज़ को भी ब्लैक से आउटलाइन करना है और लिप को भी ब्लैक से आउटलाइन कर लेना है। ओके, डार्क डार्क ब्लू से फेस का आउटलाइन करना है। लिप थोड़ा सा ऊपर लग रहा था, थोड़ा सा नीचे कर रहा हूँ मैं।
ठीक है, कान में भी आउटलाइन करना है डार्क ब्लू से। जो हेयर है, हेयर में पहले ब्लैक फिल करेंगे और फेटे में अब येलो येलो कलर का फेटा बनाएंगे। तो एक साइड में रेड देना है, रेड के साइड में डार्क ऑरेंज देना है और डार्क ऑरेंज के साइड में येलो कलर देना है। यदि डार्क ऑरेंज के साइड में आपके पास लाइट ऑरेंज है तो पहले लाइट ऑरेंज दीजिए, फिर येलो दीजिए। ठीक है, and red, dark orange, light orange और फिर येलो। और रेड कलर को और थोड़ा सा डार्क दिखाना है तो रेड कलर में ब्लैक मिला के इस प्रकार लाइनिंग बनाइए रेड कलर के नीचे में, थोड़ा सा और डार्क दिखेगा वो। ओके, तो फेस में जो स्काई कलर है, स्काई कलर फिल करना है। फेस में हमेशा चाय छन्नी या फिलर से फिल कीजिए ताकि थोड़ा सा फिनिशिंग ज़्यादा दिखे फेस में। तो सभी जगह में पहले प्लेन जो स्काई ब्लू है, स्काई ब्लू फिल करना है। अब स्काई ब्लू में डार्क ब्लू मिक्स करना है। पहले थोड़ा सा हल्का शेड बनाइए और उसी शेड में थोड़ा सा और ब्लू मिलाइए तो थोड़ा सा और डार्क होगा और वो जो डार्क बनेगा वो अंदर वाला भाग में वो डार्क कलर देना है। ठीक है, आइज़ के ऊपर में भी थोड़ा सा डार्क देना है। और जो स्काई ब्लू है, स्काई ब्लू में थोड़ा सा वाइट कलर मिक्स करना है, लाइट होगा तो आइज़ के ऊपर में, क्लोज आइज़ है इसलिए, कपाल के ऊपर यानी फोरहेड के ऊपर, नोज़ के ऊपर और लिप के नीचे भी और गाल में, यानी जो आइज़ के नीचे भाग है वहाँ पर ये लाइट कलर देना है। और ये लाइट कलर एकदम धीरे धीरे फिल कीजिए, थोड़ा ऊंचा करके फिल कीजिए ताकि सभी जगह में सामान जाए। इसके बाद भी यदि आपको लगता है और थोड़ा सा लाइट करना है तो जो हमने लाइट कलर बनाए थे यानी ब्लू में वाइट मिला के उसमें और थोड़ा सा वाइट मिलाइए तो और लाइट हो जाएगा। यदि फेस में आपको पिंक कलर दिखाना है तो पिंक कलर कभी भी डायरेक्ट पिंक कलर मत फिल कीजिए। जो लाइट स्किन कलर बनाए थे यानी ब्लू में वाइट मिला के उसी कलर में थोड़ा सा पिंक मिलाइए और फिर वहाँ पर फिल कीजिए तो वो थोड़ा सा वो पिंक दिखेगा काल। ओके, लिप में रेड कलर फिल करना है और ऊपर नीचे में थोड़ा सा लाइट पिंक कलर देना है। और लास्ट में जो ब्लैक कलर से इनका आईज, आईब्रो, आईज, नोज़ ये सब आप एक बार ब्लैक से ड्रॉ कर लीजिए। यदि नोज़ में आपको ब्लैक ज़्यादा लगता तो यहाँ पर आप जो डार्क ब्लू है, डार्क ब्लू में भी थोड़ा सा ब्लैक मिला के ये नोज़ के भाग दोगे तो भी अच्छा लगेगा। पर लिप का जो आउटलाइन है वो ब्लैक से कीजिए तो ज़्यादा उठा हुआ दिखेगा। और जो फेस है, फेस का आउटलाइन भी ब्लैक से कीजिए। फिर गला, गला में भी नीचे की तरफ लाइट ब्लू कलर, उसके ऊपर में लाइट ब्लू, डार्क ब्लू और डार्क ब्लू, ठीक है। और फिर से एक बार ब्लैक से आउटलाइन करेंगे और नीचे में थोड़ा सा और डार्क कीजिए ताकि जो गला का पोर्शन है वो ज़्यादा डार्क दिखे और जो फेस है वो थोड़ा सा लाइट दिखे। और लास्ट में जो हमने ब्लैक कलर के लाइनिंग दिया था ना, उस लाइनिंग के साइड में आप स्काई कलर का लाइनिंग दे सकते हो, तो इससे भी थोड़ा सा और उठा हुआ दिखेगा चेहरा। फिर एक कपल में तिलक बनाइए वाइट कलर का, आप चाहे तो अंदर में एक रेड कलर का लाइनिंग दे सकते हो। और कान में कुंदन <clears throat> सिंपल सा दो डॉट दिए और नीचे में इस प्रकार का शेप दिए। तो जहाँ पे एकदम छोटा डॉट बनाया तो हाथ से बनाइए छोटे छोटे डॉट, क्योंकि ये ये सारे डॉट यदि हम बॉटल से करने जाएंगे तो कभी-कभी बड़ा हो जाता है और अच्छा नहीं दिखेगा। ओके, जो फेटा है, फेटे में आप यहाँ पर rangoli से भी इस प्रकार के बना सकते हो कुछ डिज़ाइन, या आपके पास कुछ कुंदन वर्क है, कुछ स्टोन का वर्क काम स्टोन है तो वो यहाँ पर रख सकते हो। और साइड में वाइट कलर के डॉट चेन, और लास्ट में ये जो फेटे के ऊपर एक मोर पंख बनाएंगे। ओके, तो ये इसका जो बैकग्राउंड है, जो राउंड था बैकग्राउंड, यहाँ पर लाइट ग्रीन, डार्क ग्रीन और दोनों को थोड़ा सा ब्लेंड कर देंगे, लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन। ठीक है, तो ये हाफ पोर्शन हमारा कंप्लीट हो गया। यहाँ पर जो तुलसी वृंदावन है, इसका जो बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड डार्क पिंक से कर रहा हूँ, तो डार्क पिंक थोड़ा सा ज़्यादा दीजिए क्योंकि इसमें ज़्यादा भाग है। डार्क पिंक और जितना जगह बचेगा वहाँ पर लाइट पिंक, और लाइट पिंक और डार्क पिंक को मिला के दोनों को मिक्स करना है।
ओके, ये जो तुलसी वृंदावन के ऊपर एक कमल के फूल दिखा रहा था, तो कैसा बैकग्राउंड में पिंक है, इसलिए इसको एक तो आप येलो कीजिए नहीं तो रेड कीजिए। तो रेड भी अच्छा लगेगा, या यदि येलो कलर का करते हो तो भी चलेगा। येलो कलर का करना है तो आपको बाहर में डार्क ऑरेंज देना है, उसके अंदर में लाइट ऑरेंज और लास्ट में येलो कलर, तो क्या उस तरह शेडेड दिखेगा। और जो तुलसी वृंदावन है उसमें जो कत्था कलर है ब्राउन कलर, वो ब्राउन कलर से पूरा फिल करेंगे और उनको थोड़ा सा वाइट कलर से डॉट और वाइट कलर का फूल बनाएंगे बीच में। तो ये जो लाइनिंग है वाइट कलर से के डॉट से बनाइए, या आप चाहे तो यहाँ पर सीधा सीधा सादा मतलब सिर्फ वाइट rangoli से भी लाइनिंग बना के भी ये कर सकते हो, पर डॉट से कैसा थोड़ा सा अच्छा दिखता है। आ, सेंटर में एक फूल बनाएंगे वाइट कलर से, बीच में पिंक कलर, उसके अंदर एक रेड कलर के डॉट, उसके अंदर में ऑरेंज कलर, और जैसे फूल खाली लग रहा है तो चारों साइड में चार पत्ते बना देंगे डार्क ग्रीन और लाइट ग्रीन से। थोड़ा सा चम्मच से उनको पत्ते के शेप देंगे और एक टूथपिक से थोड़ा सा लाइनिंग बनाएंगे बीच में, ठीक है। तो ये जो हमने येलो कलर का फूल बनाया था कमल, वो कैसा फीका लग रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पर रेड कलर से आउटलाइन किया डॉट से, और ऊपर में कुछ प्रकार के लाइनिंग बनाना है पत्ते बनाने के लिए, यानी जो तुलसी पौधे, तो लाइनिंग बनाएंगे, कुछ डॉट दीजिए दोनों साइड में, और इनको जो छोटे चम्मच होता है, छोटे चम्मच से इनको थोड़ा सा पत्ती के शेप देंगे, ठीक है, इस प्रकार के थोड़ा सा डिज़ाइन देंगे। ओके, तो बांसुरी के ऊपर में जो डिज़ाइन था वो भी येलो और रेड से दिया, और यहाँ पर कुछ चेन बनाएंगे वाइट लटकन जो तुलसी पौधे को टच कर रहे हैं। यदि आपको लगता है जो तुलसी वृंदावन वो ज़्यादा लाइट कलर हो गया या प्लेन कलर दिख रहा है तो उसको थोड़ा शेड दे सकते हो ब्लैक कलर मिला के। तो ये सेंटर का जो हमारा थीम था वो सेंटर बना लीजिए। अभी साइड में आप दूसरा कुछ ऐड कर सकते हो सारी चीज़ें, जैसे मैंने यहाँ पर कृष्णा जी है, मोर पंख यूज़ होता है तो यहाँ पर मोर पंख दिखाया, तो यहाँ पर आप संस्कार भारती बना सकते हो या फूल के पेटल बना सकते हो या कोई दूसरा डिज़ाइन दे सकते हो, ठीक है। तो मैं मतलब जो सेंटर वाला डिज़ाइन के साइड में वाइट कलर से दो लाइन डॉट से इस प्रकार डिज़ाइन बनाए और उसके साइड में जो मोर पंख है, मोर पंख के डिज़ाइन। तो मोर पंख डिज़ाइन बनाने के लिए मैं बाहर में डार्क ग्रीन के डॉट दिए, अंदर में लाइट ग्रीन फिल किए और जो माचिस का तिल्ली है, माचिस के तिल्ली से इस प्रकार के थोड़ा खींच दिया अंदर में। और जो वाइट कलर का डॉट था उसके साइड में भी थोड़ा सा डार्क ग्रीन दिया ताकि वो जो वाइट वाला लाइनिंग वो क्लियर दिखे। और जो पिकॉक फीदर के अंदर कुछ डॉट दीजिए, yellow colour, orange colour, blue colour और लास्ट में डार्क ब्लू कलर। तो इस प्रकार सिंपल सा एक पिकॉक फीदर दिखेगा। यदि आप आपके पास डार्क बैकग्राउंड पे बना रहे हो तो साइड में आप वाइट वाइट से कुछ डॉट दीजिए तो ये जो ग्रीन कलर है, ये ग्रीन कलर ज़्यादा उठा हुआ दिखेगा साइड के वाइट के वजह से। और लास्ट में अंदर में एक एक डॉट दीजिए रेड कलर का। तो ये बन गया सुंदर सा Tulsi vivah स्पेशल rangoli. Tulsi vivah में ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत सुंदर लगेगा। इसी मेज़रमेंट बना बनाइए, काफ़ी अच्छा है। यदि आपके पास जगह कम है तो आप छोटा कीजिए मेज़रमेंट, ठीक है। तो Tulsi vivah के आप सब लोगों का हार्दिक शुभकामनाएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक बटन को दबा के लाइक कर देना। वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स करके बताना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं इस प्रकार के सुंदर सुंदर rangoli के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।